चैनल के सभी अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन। निर्भया के चारों दोषियों को 20 मार्च को सुबह 5:30 बजे दी जाने वाली फांसी के मद्देनजर tihar jail संख्या 3 में गहमा गहमी बढ़ गई है। tihar jail प्रशासन से जुड़े सूत्रों के मुताबिक 20 मार्च को होने वाली फांसी के लिए जेल में तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। जल्लाद के tihar jail पहुंचते ही फांसी का ट्रायल भी शुरू हो गया है। ट्रायल के लिए डमी भी तैयार कर ली गई है। मिली जानकारी के मुताबिक फांसी की तैयारी की कड़ी में सोमवार को ही जेल अधिकारियों ने फांसी घर का निरीक्षण भी किया था। फांसी के फंदे पर लटकने के चंद सेकंड बाद ही किसी भी कैदी की जीवन लीला समाप्त हो जाती है, लेकिन साल 1982 में tihar jail में फांसी होने के बाद भी एक शख्स 2 घंटे तक जिंदा रहा था। आइए आपको बताते हैं इस चौंकाने वाली फांसी के बारे में, जिसके बाद फांसी से पहले कई बार ट्रायल किया जाने लगा है। दरअसल गीता चोपड़ा दुष्कर्म और हत्याकांड के दो दोषियों रंगा और बिल्ला को tihar jail में 31 जनवरी 1982 को एक साथ फांसी के फंदे पर लटकाया गया था। जेल अधिकारियों के साथ वहां मौजूद जल्लाद ने भी यह मान लिया था कि रंगा और बिल्ला दोनों ही मर चुके हैं। इसके बाद सभी लोग वहां से चले गए। फांसी देने के बाद प्रक्रिया के अंतर्गत जब 2 घंटे बाद चिकित्सक फांसी घर में पोस्टमार्टम से पहले शव की जांच करने के लिए गए तो वहां पर चौंकाने वाला नजारा दिखा। चिकित्सक ने बिल्ला की नाड़ी जांची तो वह मर चुका था, लेकिन जब रंगा की नाड़ी देखी गई तो वह चल रही थी और वह जिंदा था, वह भी फांसी लगने के 2 घंटे बाद तक। इसके बाद रंगा के फंदे को नीचे से दोबारा खींचा गया, जिससे उसकी जान चली गई। वहीं जैसे ही फांसी घर में रंगा के जिंदा मिलने की बात फैली तो जेल कर्मचारियों, जल्लाद और अधिकारियों के बीच मानो हड़कंप मच गया। इसके बाद जल्लाद ने उसे पुनः फांसी पर लटकाया और उसकी मौत हुई। यही वजह है कि फांसी देने के पहले दोषियों के वजन के बराबर की डमी बनाकर उसका ट्रायल किया जाता है, और वह भी एक नहीं कई बार। दरअसल delhi की tihar jail में कई वर्षों तक कार्यरत रहे सुनील गुप्ता ने अपनी पुस्तक ब्लैक वारंट में रंगा और बिल्ला की फांसी से जुड़े इस मामले का जिक्र किया है। उन्होंने अपनी पुस्तक में लिखा है कि तिहाड़ में रंगा और बिल्ला को 1982 में सुबह फांसी दी गई थी। जल्लाद समेत आला अधिकारी और कर्मचारियों ने जब यह मान लिया था कि रंगा और बिल्ला दोनों की जान फांसी लगने से जा चुकी है। सुनील गुप्ता की माने तो रंगा और बिल्ला को फंदे पर लटकाने के 2 घंटे बाद जब डॉक्टर फांसी घर में जांचने के लिए पहुंचे तो रंगा की नाड़ी यानी पल्स चल रही थी और इसके बाद में रंगा के फंदे को नीचे से खींचा गया और उसकी मौत हुई। वहीं बिल्ला की मौत फांसी से हो चुकी थी। breaking news delhi NCR के लिए ब्यूरो रिपोर्ट। चैनल के सभी अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।